Kanpur में बारिश ने माफ़ी नहीं दी और तीसरे दिन भी India vs Bangladesh की एक बॉल भी नहीं करवाई जा सकी, जैसे दूसरे दिन में भी कोई बॉल नहीं करवाई गई थी और बारिश इतनी तेज़ थी जिसकी वजह से पानी बार बार जमा हो रहा था। अगर वो लोग ड्राई कर लेते तो शायद मैच शुरू हो जाता, लेकिन स्टेडियम की जो मैनेजमेंट है उससे ड्राई नहीं हो सका। दूसरा दिन भी ज़ाया गया, तीसरा दिन भी ज़ाया गया। मैं आपको बताता चलूँ, तीसरे दिन में बारिश नहीं हुई, लेकिन जो पहले दो दिन की बारिश है उसकी वजह से जो आउटफील्ड है वो इतनी ज़्यादा, मैं कहता हूँ, पानी से भर चुकी है, वो ड्राई नहीं हो पा रही, जिसकी वजह से तीसरा दिन भी मतलब ख़त्म कर दिया गया है। ये मैच सीधा सीधा ड्रॉ होता हुआ नज़र आ रहा है, क्योंकि पीछे चौथा और पांचवा दिन बचे हैं और Bangladesh के वही 107 स्कोर पर Bangladesh की टीम अभी खड़ी है। फर्स्ट बल्लेबाजी है, अभी इंडिया ने बैटिंग करनी है, फिर सेकंड इनिंग स्टार्ट होनी है। तो ये मैच मैं कहता हूँ फिनिश नहीं होगा, ये ड्रॉ ही होगा, क्योंकि चीज़ें नज़र आ रही हैं कि मैच ड्रॉ की तरफ जा रहा है। हल्का सा पॉइंट्स पर ज़रूर फ़र्क पड़ेगा इंडिया के डब्ल्यूटीसी की स्टैंडिंग में, लेकिन वो इतना फ़र्क नहीं होगा कि वो पहले से दूसरे नंबर पर आ जाए, वो दूसरे पहले नंबर पर ही बरकरार रहेंगे। इंडियन टीम पहले नंबर पर ही रहेगी डब्ल्यूटीसी की स्टैंडिंग्स के अंदर। cricket से रिलेटेड कोई भी न्यूज़ होगी तो लाजमी तौर पर शेयर कर दूंगा। चैनल को subscribe नहीं किया तो subscribe कर देना और बेल आइकन प्रेस कर देना।